जैसे कि सभी लोग आप जानते हैं कि पाइप रैक पे काम करने के लिए हमें अलग तरह का फिटिंग लगता है ट्रे वर्क में, और वही ट्रे वर्क हमें बिल्डिंग लाइन में करने का है हैंगिंग करके, तो उसके लिए अलग फिटिंग होता है। जैसे कि ट्रे का हैंगिंग करके लेके जाने का है हमें, तो हमें फिशर चाहिए, यूनिस्टेट चाहिए, थ्रेड रॉड चाहिए। इन सारे फिटिंग को किस तरह से यूज किया जाता है, कहाँ पे यूज किया जाता है, आइए जानते हैं। सारे कामों को आज बहुत ही बारीकी से हम समझेंगे, इसलिए सीधा हम आते हैं अभी पॉइंट पे अपना। यह हमारा हैंगिंग हुआ है ट्रे, इसी तरह का हमें ट्रे लेके जाने का है बिल्डिंग लाइन में। तो ये क्या क्या इसमें मटेरियल लगा हुआ है, ये निकाल करके जो हम ट्रे वर्क किए हैं तो इसमें क्या क्या फिटर को जानकारी होना चाहिए, इसके बारे में हम टोटल बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि सेलिंग से किस तरह से हैंगिंग करके ट्रे वर्क किया जाता है और उसमें क्या क्या फिटिंग लगता है, इसके बारे में हम जानते हैं। किसी भी दीवार के लाइन से या बीम के लाइन से हम पकड़ के अगर अपना सेलिंग में होल मारते हैं एंकर फांसने के लिए, तो हमारा ट्रे भी बिल्कुल सीधा जाता है। यह हमारा हेल्टी मशीन है। इस हेल्टी मशीन से जहाँ पे हम मार्किंग किए हुए हैं फिशर मारने के लिए, वहाँ पे होल मारेंगे और हेल्टी मशीन का साइज, बीट का साइज भी उतना ही रहेगा जितना का हमारा फिशर लगने वाला है। यहाँ पर इस वक्त हम 12 mm का फिशर का यूज कर रहे हैं और 14 mm का हमारा हेल्टी बीट यूज कर रहे हैं। अब इस फिशर को हैमर से अंदर की तरफ ठोक देंगे और ठोकने के बाद सेंटर पंच से इसको पंच कर देंगे ताकि फिशर का जड़ अंदर फैल जाए और अच्छे से छत के अंदर अपना ग्रिप बना ले, अपना मजबूती बना ले। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि फिशर का ऊपर वाला हिस्सा अंदर में पूरी तरह से फैल चुका है, अब वो बाहर नहीं आ सकता है। इन सारे कामों को खत्म होने के बाद हम क्या करेंगे, 12 mm का हमारा फिशर है तो 12 mm का थ्रेड रॉड भी लगेगा। जितना साइज का हमें थ्रेड रॉड चाहिए उतना साइज का कटिंग करने के बाद में हम फिशर में क्या करेंगे, टाइट कर देंगे। इसको टाइट करने के लिए हम 16-17 का पाना का यूज भी कर सकते हैं, ग्रिप प्लायर का भी यूज कर सकते हैं, ताकि अच्छे तरह से ये टाइट हो सके। टाइट होने के बाद हम ऊपर से नापी लेंगे कि ऊपर सीलिंग से हमारा ट्रे कितना नीचे की तरफ आएगा, और नापी लेने के बाद में हम यूनिस्टेट यहाँ पे लगाएंगे, उसमें भी नट बोल्ट टाइट करके हम उसको अच्छा तरह से फिक्स कर देंगे। ये फिक्स होने के बाद में हम फिर से यूनिस्टेट पे स्पीड लेवल रखेंगे। ये स्पीड लेवल हमारा यूनिस्टेट को सीधा कराने में मदद करता है, मतलब कि एक कोना इसका नीचे और दूसरा कोना ऊपर नहीं हो सकता है, ये दोनों कोना बराबर रहेगा, पूरा स्पीड लेवल में रहेगा, तो हमारा ये काम बढ़िया लगेगा। फिर अगला सपोर्ट मारने के लिए भी हम उसी तरह से सेम मेजरमेंट निकाल करके होल मार करके उसमें यूनिफिशर फिक्स करके थ्रेड रॉड लगाने के बाद में यूनिस्टेट को स्पीड लेवल में सीधा करके एक लाइन में उसको भी फिक्स कर देंगे। सपोर्ट का काम खत्म होने के बाद में इसमें काम है अब ट्रे रखना। ट्रे रखते समय आप इन बातों को ध्यान रखने का। सबसे पहले यूनिस्टेट के बीचों बीच हमारा ट्रे जाना चाहिए। एग्जाम्पल यूनिस्टेट इस तरफ हमारा 70 mm छूट रहा है ट्रे से बाहर, तो इधर भी 70 mm छूटना चाहिए। दूसरी बात, थ्रेड रॉड हमारा बिल्कुल सीधा होना चाहिए, स्पीड लेवल में होना चाहिए।
अब ट्रे को यूनी स्टेट में लॉक करने के लिए सबसे पहले यूनी स्टेट में हम स्प्रिंग बोल्ट डालते हैं, सॉरी स्प्रिंग नट डालते हैं। स्प्रिंग नट में हम क्या करते हैं, बोल्ट और ट्रे का जो कॉलर होता है उसको मिला करके टाइट कर दिया जाता है। यह सपोर्टिंग का काम खत्म होने के बाद में हम दूसरा ट्रे को ज्वाइंट करके इस लाइन को और आगे की तरफ बढ़ाते हैं। ट्रे टू ट्रे ज्वाइंट करने के लिए हम कपलर प्लेट लगाते हैं। कपलर प्लेट को लगाने के बाद में इसमें नट बोल्ट लगाने के बाद में इसको भी टाइट कर देते हैं।
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.